हेलो एवरीबॉडी, मेरा नाम है रौनक चितालिया और आज हम लोग खेलेंगे दो से चार लोगों के खेलने की गेम Splendor. Splendor game में आप लोग सब लोग जौहरी हो और आप लोग सब लोग को जेम्स में डील करके आपको डेवलपमेंट कार्ड्स खरीदने हैं। सो जीतने के लिए आपको चाहिए पंद्रह पॉइंट्स। अभी देखते हैं कैसे करना है सेटअप ये गेम का। ऐसे आपके सामने पहले तो आपको जो कार्ड्स आए हैं गेम में उसको आपको तीन अलग-अलग कलर में सेपरेट पाइल्स में रखना है और हर एक पाइल्स के सामने उसके टॉप के चार कार्ड जो है वो शफल करके आपको बिछा देने हैं। यहाँ पे है ये सारे नोबल्स और आपको जितने नंबर ऑफ प्लेयर्स है उससे एक ज़्यादा नोबल आपको ऊपर रखने हैं। अगर चार प्लेयर्स है तो आपको पांच नोबल्स रखने हैं, अगर तीन प्लेयर्स है तो आपको चार नोबल्स रखने हैं और अगर सिर्फ दो प्लेयर है तो आपको तीन नोबल्स रखने हैं। आते हैं जेम्स में। आप जेम्स की ऐसे पाइल बना दीजिए और जो पांच कलरफुल जेम्स है, चार प्लेयर हैं उसमें सारे जेम्स लगा देंगे। अगर तीन प्लेयर है तो टॉप के दो जेम्स निकाल देंगे और अगर दो प्लेयर है तो टॉप के तीन जेम्स निकाल देंगे। सो हर एक पाइल में सिर्फ चार चार जेम्स बचे। आपने देखा होगा कि मैं गोल्डन पाइल में से कोई नहीं निकाल रहा हूँ क्योंकि अगर दो प्लेयर हो या तीन प्लेयर हो या चार प्लेयर हो, गोल्डन पाइल वैसी की वैसी ही फुल रहती है, उसमें से कोई भी जेम्स नहीं निकालने होते हैं। ये हो गया सेटअप Splendor का। अभी देखते हैं कैसा खेलना है गेम Splendor. पहला प्लेयर आपको रैंडमली चूज़ करना है और वो पहले प्लेयर के बाद टर्न बाय टर्न हम लोग गेम खेलेंगे। हर एक टर्न में हर एक प्लेयर के पास चार ऑप्शंस रहेंगे, बट ये याद रखना कि चार में से वो प्लेयर सिर्फ एक ही ऑप्शन एक टर्न में कर सकते हैं। पहला ऑप्शन ये है कि आप जो भी पांच कलरफुल जेम्स है उसमें से कोई भी तीन कलर के एक एक जेम्स उठा के आप अपने पास आपको ले लेना है और आपका टर्न ख़त्म हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन ये है कि आप कोई भी एक कलर में से टॉप के दो जेम्स उठा के आपके पास रख सकते हैं और आपका टर्न ख़त्म हो जाएगा। ध्यान रखना, आप ये ऑप्शन तभी ही कर सकते हैं जब भी मिनिमम वो कलर के पाइल में चार जेम्स ऑलरेडी प्रेजेंट हो। अगर वहाँ उसमें चार से कम है तो आप दो उसमें से नहीं उठा सकते और आप ये ऑप्शन नहीं कर सकते। दोनों कंडीशन में या दोनों ऑप्शन में आपको ये याद रखना है कि ये गोल्डन पाइल पे लागू नहीं होता है। इसका मतलब है आप सिर्फ वो जो पांच कलर के हैं वही उठा सकते हैं, गोल्डन में से आप ये दो ऑप्शन यूज़ नहीं कर सकते। ये ऑप्शन लेने के बाद आपको देखना है कि आपके पास दस से ज़्यादा टोकन्स होते हैं कि नहीं। गेम में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल ये है कि कोई भी प्लेयर के पास कभी भी उनके टर्न ख़त्म होने पे दस से ज़्यादा टोकन्स नहीं हो सकते हैं, गोल्डन टोकन इंक्लूडिंग। प्लेयर्स का तीसरा ऑप्शन ये है कि वो कोई भी एक कार्ड खरीद सकते हैं। अब आप देखेंगे तो ये उनको ये ऑप्शन है कि ये बारह में से कोई भी एक कार्ड अपने टर्न पे खरीद सकते हैं। अगर आप कार्ड्स को देखेंगे तो कार्ड्स में तीन चीज़ें मेन होती है। पहली चीज़ ये है कि जो नीचे लेफ्ट हैंड साइड पे वो कार्ड का कॉस्ट होगा, जिसका एग्जाम्पल ये है कि ये कार्ड का कॉस्ट है दो वाइट, दो रेड और तीन चॉकलेट जेम।
ऊपर टॉप लेफ्ट में देखेंगे तो उसमें इसका पॉइंट वैल्यू रहेगा, जिसका मतलब ये है कि ये कार्ड अभी एक पॉइंट का है। और टॉप राइट में अगर आप देखेंगे तो आपको उसका डिस्काउंट जेम दिखेगा, जिसका मतलब ये है कि ये कार्ड आपको एक रेड परमानेंट डिस्काउंट देता है। अगर आप सेम दूसरा कार्ड जो देखेंगे उसमें आपको पता चलेगा कि ये कार्ड जो है उसमें पांच ब्लू जेम्स चाहिए उसको खरीदने के लिए, आपको दो पॉइंट्स देगा, कार्ड का वैल्यू है, और आपको एक ब्लू का परमानेंट डिस्काउंट देगा। अगर आपको कार्ड खरीदना है तो आपको बैंक में उसका जो कॉस्ट है उसके इक्वल आपको जेम्स देने पड़ेंगे और आपको कार्ड इमीडिएटली उठा के आपके सामने ओपन रखना पड़ेगा, जिससे बाकी प्लेयर्स को भी दिख सके कि ये कार्ड कौन सा है आपने जो खरीदा है वो। अगर आपके पास ऑलरेडी कार्ड्स है जो आपको परमानेंट डिस्काउंट में यूज़ करने हैं दूसरे कार्ड्स खरीदने के लिए, तो आप एक काम कीजिए कि जैसे ही जो भी कॉस्ट है नए कार्ड का, एग्जाम्पल कि ये कार्ड का कॉस्ट है छः रेड जेम्स, ओके, सो आपके पास ऑलरेडी एक रेड डिस्काउंट कार्ड है तो आपको सिर्फ पांच रेड जेम्स बैंक को देने हैं और आपको बताना है कि मेरे पास एक रेड जेम डिस्काउंट है और आपको ये नया कार्ड मिल जाएगा। और मिलने के बाद आपके अभी चार पॉइंट्स हो जाएंगे और आपके दो परमानेंट जेम्स हो जाएंगे। इतना ध्यान रखना कि जो भी कार्ड आप यूज़ कर रहे हो डिस्काउंट के लिए वो आपको देना नहीं है, वो परमानेंटली आपके पास ही रहता है। जो भी कार्ड खरीदा है उसकी जगह पे आपको एक नया कार्ड सेम रो में से जो पाइल है उसका जो टॉप कार्ड है उसको वहाँ उसको रिप्लेस कर देना है। चौथा ऑप्शन ये है प्लेयर को कि वो अपने जो भी ओपन कार्ड्स है सेंटर में उसमें से कोई भी एक कार्ड अपने लिए रिजर्व कर सकते हैं। रिजर्व कार्ड का ये मतलब नहीं है कि आपने ये कार्ड खरीद लिया है, बट इसका ये मतलब ये है कि आपने ये कार्ड अपने लिए बुक कर लिया है फ्यूचर में खरीदने के लिए। सो, जो भी उसका कॉस्ट है वो आप फ्यूचर के टर्न में जो थर्ड ऑप्शन है, जो खरीदने का ऑप्शन है, वो आप अपने हाथ में से भी खरीद सकते हैं उसका कॉस्ट भर के। इतना ध्यान रखिए कि रूल बुक में ये भी मेंशन्ड है कि अगर आपको ओपन कार्ड में से कोई कार्ड अच्छे नहीं लगते तो आप ब्लाइंडली कोई भी एक पाइल में से टॉप कार्ड उठा के आप रिजर्व कर सकते हो। रिजर्व करने का फ़ायदा ये है कि ये कार्ड जो है आप फ्यूचर में खरीद सकते हो, जो उसका कॉस्ट है वो आप पे करके। एक और फ़ायदा ये है कार्ड को रिजर्व करने का कि आपको एक गोल्डन जोकर टोकन जो है वो आपको फ्री में मिल जाता है। इतना ध्यान रखिए कि पूरे गेम में कोई भी टाइम पे आपके हाथ में तीन से ज़्यादा रिजर्व कार्ड्स नहीं हो सकते। हर एक प्लेयर जो है वो अपने टर्न में चार में से कोई एक ही चीज़ कर सकता है, जैसे या तो तीन अलग-अलग कलर के एक एक टोकन लेना, या तो एक कलर के कोई भी दो टोकन लेना, ध्यान में रखते हुए वो पाइल में कितने बचे हैं। तीसरी चीज़ है कोई भी एक कार्ड खरीदना जो बारह कार्ड ओपन है उसमें से, या तो अपने हाथ में से कोई रिजर्व्ड कार्ड। चौथी चीज़ ये है कि कोई अपने हाथ में कार्ड को रिजर्व लेना, उठाना कोई ओपन कार्ड में से, या तो जो टॉप कार्ड जो ब्लाइंड वाला है उसमें से। अब आते हैं गोल्डन टोकन पे।
जो गोल्डन टोकन आपको कार्ड रिजर्व करने पे मिला है उसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं कोई भी कार्ड खरीदने में, और वो गोल्डन टोकन कोई भी कलर ले लेता है, जैसे वो जोकर टोकन हो। जैसे आप देख सकते हैं कि ये कार्ड खरीदने में आपको तीन सफ़ेद टोकन चाहिए और आपके पास दो सफ़ेद टोकन और एक गोल्डन टोकन है। तो जैसे ही आप दो सफ़ेद टोकन भरेंगे, आप एक गोल्डन टोकन भरेंगे और गोल्डन टोकन आपका एक और सफ़ेद टोकन हो जाता है और आप कार्ड को सक्सेसफुली खरीद सकते हो। अब आते हैं नोबल्स पे। गेम के स्टार्टिंग में जितने भी नोबल्स खुले होंगे सारे नोबल्स आपको तीन तीन पॉइंट देंगे। नोबल्स को आप कभी भी खरीद नहीं सकते हो, पर नोबल्स को पाने के लिए आपको सिस्टमेटिकली कार्ड्स खरीदने पड़ेंगे। फॉर एग्जाम्पल, ये नोबल को लेने के लिए आपको चार लाल डिस्काउंट कार्ड्स खरीदने पड़ेंगे और चार हरे डिस्काउंट कार्ड्स आपको खरीदने पड़ेंगे। जैसे ही आपने कार्ड्स खरीदे हैं आपको वो कार्ड्स देने नहीं पड़ेंगे नोबल को पाने के लिए, वो कार्ड्स भी आपके पास रहेंगे और ये जो नोबल है वो भी आपके पास ऑटोमेटिकली आ जाएंगे। ये नोबल आपके पास अगर आए तो ये आपका एक टर्न यूज़ नहीं होगा, आपके टर्न के बाद ऑटोमेटिकली नोबल वापस आ, आपके पास आ जाएंगे। जैसे ही आपको एक नोबल मिला, एक नया नोबल बॉक्स में से नहीं खुलेगा, जिसका मतलब ये है कि जो नोबल्स गेम में फिक्स्ड है वो उतने ही रहेंगे और ये जो नोबल आपको तीन पॉइंट देंगे वो आपके पॉइंट टोटल में ऐड हो जाएंगे। प्लेयर्स ऐसे ही टर्न बाय टर्न खेलते रहेंगे जब तक कोई एक प्लेयर के पास पंद्रह या पंद्रह से ज़्यादा पॉइंट्स जमा नहीं हो जाते। जैसे ही किसी एक प्लेयर के पास पंद्रह पॉइंट्स जमा हो गए, गेम ख़त्म नहीं होगा बट लास्ट प्लेयर तक चलेगा। जैसे ही लास्ट प्लेयर ने खेल लिया है उसके बाद हम लोग सब लोग पॉइंट्स कंपेयर करेंगे और जिसके पास सबसे ज़्यादा पॉइंट्स हो गए वो प्लेयर जीत जाएंगे। कुछ याद रखने वाली बातें, अगर गेम के बीच में आपको कोई रिजर्व कार्ड्स पसंद नहीं है और आपको वो साइड में रखने हैं, आपको उसको ख़रीदना नहीं है, सो गेम में ऐसा अलाउड नहीं है, आप वो नहीं कर सकते। आपको वो कार्ड को ख़रीदना पड़ेगा या तो अपने हाथ में ही रखना पड़ेगा। अगर गेम के अंत में आपके हाथ में कोई ऐसे रिजर्व कार्ड बच गए हैं जिसको आपने अभी तक ख़रीदा नहीं है तो आपको उसके कोई नेगेटिव पॉइंट्स नहीं मिलते हैं। दूसरी याद रखने वाली बात यह है कि आपके हाथ में तीन से ज़्यादा रिजर्व कार्ड्स नहीं हो सकते। तीसरी याद रखने वाली बात यह है कि आपके पास दस से ज़्यादा टोकन्स कभी भी नहीं हो सकते हैं, इंक्लूडिंग जो गोल्डन टोकन है वो। पूरे गेम में कोई लिमिट नहीं है कि एक प्लेयर कितने नोबल्स ले सकते हैं, बट ये लिमिट है कि हर एक टर्न में आपको सिर्फ एक नोबल से ज़्यादा नहीं मिल सकता। अगर गेम के एंड में दो प्लेयर्स के पॉइंट्स इक्वल होते हैं, जिसका मतलब उनमें बीच में टाई होती है, तो टाई ब्रेकर ये है कि जो प्लेयर के पास सबसे कम कार्ड्स रहेंगे वो प्लेयर जीत जाएंगे। और ऐसे ख़त्म होते हैं Splendor के सारे रूल्स।
आई होप आपको अच्छा लगा होगा ये वीडियो। अगर आपको और वीडियोस देखने हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कोई नई गेम अगर आपको जाननी है और सीखनी है तो प्लीज़ हमें मैसेज कीजिए, पर्सनली डीएम कीजिए, लाइक कीजिए Facebook पे, और हम लोग आपको रिस्पॉन्ड करेंगे। Thank you, bye.